नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। आज हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही गजब सॉफ्टवेयर के बारे में जो कि आपके रेगुलर लाइफ में यूज हो रहा है। भाई ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं, ऐसे ऐसे जो वेब ब्राउजर्स हैं, ऐसे ऐसे हमारे वेब पेजेस हैं जो कि आपका रेगुलर सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, आप लोग रेगुलर यूज करते हैं। चाहे फोन की बात करें, टैब की बात करें, पीसी की बात करें, लैपी की बात करें, डेस्कटॉप की बात करें, लैपटॉप, किसी चीज की अगर हम बात करें तो उसमें सब में यूज होता है। क्योंकि इसकी कुछ क्वालिटीज होती हैं। सबसे पहले क्वालिटी इसकी होती है स्मॉलर, यानी कि कम एमबी वाला होता है। सबसे कम एमबी में हम लोग उसको जो है यूज कर सकते हैं। डाउनलोड भी कम चाहिए, स्पीड भी कम चाहिए, फास्टर काम करता है। ये सबसे फास्ट काम करने वाला हमारा Mozilla Firefox है। अगर सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी लेवल इसका बहुत हाई है, इसका सिक्योरिटी लेवल बहुत हाई है दोस्तों। तो यह है हमारा Mozilla Firefox, smaller, faster and secure. तो इसको हम लोग इस तरीके से कह सकते हैं आसानी से। अगर मैं बात करूं Mozilla Firefox की, तो Mozilla Firefox हम आशा करते हैं कि आप लोग डेली यूज करते हो, अपने डेली लाइफ में यूज करते हो। ओके, अगर कहीं प्रॉब्लम हो तो बताइएगा। वेबसाइट की बात करूं अगर मैं, तो मोजिला आप लोगों को पता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है। क्या है? Mozilla Firefox जो है हमारा एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये मोजिला के नाम से जो सॉफ्टवेयर चलाती है, जो वेब ब्राउजर चलाता है, जो सर्च इंजन चलाता है, उसका जो वेबसाइट है वो है W W W dot Mozilla Mozilla dot O R G. मैंने बताया आपको थोड़ी देर पहले कि जो वेबसाइट है, जो ये मोजिला है, वो एक ऑर्गेनाइजेशन चलाती है, कंपनी चलाती है। तो ये हमारा ओ आर जी लास्ट में लगता है। इसकी जानकारी के लिए काफी सारे वीडियोस हमारे पड़े हुए हैं कि जो एक्सटेंशन नेम होते हैं, कैसे डिफाइन करते हैं, क्या होते हैं, उन सब वीडियोस को अगर आप देखना चाहते हो तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर ऐसे वीडियोस को वॉच कर सकते हो। आगे की बात करते हैं। अगर मैं बात करूं इसके डेवलपर की, मोजिला का डेवलपर कौन है भाई? कौन है डेवलपर? जो कंपनी ऑर्गेनाइज कर सकता है, जो ऑर्गेनाइजेशन चला सकता है, सीधी सी बात है वही डेवलपर भी होता है। तो हम लोग इसमें कह सकते हैं मोजिला कॉर्पोरेशन। क्या कहेंगे? मोजिला कॉर्पोरेशन। क्या कह सकते हैं? मोजिला कॉर्पोरेशन कह सकते हैं। उसके बाद इसमें हम मोजिला फाउंडेशन भी कह सकते हैं, छोड़िए इसकी जरूरत नहीं है हमें, तो हम लोग उसको मोजिला कॉर्पोरेशन भी कह सकते हैं। अगर मैं बात करूं इसकी रिलीज डेट की, कब ये स्टार्ट हुआ, तो आप लोगों को मैं बता दूं 2002 में स्टार्ट हुआ था। ये कब स्टार्ट हुआ?
2002 में हमारा स्टार्ट हुआ और तब से आज तक जबरदस्त चल रहा है, एकदम एकदम फाड़ू चल रहा है। कोई प्रॉब्लम इसमें आती नहीं है, इसकी कोडिंग वगैरह थोड़ी सी हार्ड है, ओरिजिनल कोड है इसमें, कोई डुप्लीकेट कोड नहीं, कहीं कॉपी नहीं है, कुछ भी नहीं है। इसने मेहनत से अपना ये सॉफ्टवेयर डेवलप किया है। कौन? मोजिला आर कॉर्पोरेशन ने, मोजिला जो है हमारा फाउंडेशन है, उससे डेवलप किया बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर। अगर मैं बात करूं तो इसमें कौन कौन से लैंग्वेज यूज, तो जावा स्क्रिप्ट यूज हुआ है। क्या यूज हुआ है? जावा स्क्रिप्ट यूज हुआ है, सी यूज हुआ है, सी प्लस प्लस यूज हुआ है। ऐसे सॉफ्टवेयर हमारे बहुत सारे यूज हुए हैं। X U L, X U B, X U B का नाम आपने सुना होगा, ये भी हमारा क्या है? एक्स यू एल है, sorry X B X U B नहीं, X U L, X U L भी हमारा एक लैंग्वेज है, है ना। उसके बाद बात करें तो एक्स बी एल भी है हमारा एक लैंग्वेज। ऐसी लैंग्वेजेस हैं जिसकी हम स्टडी करते हैं। केस कैंडिंग भी है हमारा एक, इसके अंदर यूज किया गया था। क्या यूज किया गया था? केस कैंडिंग यूज किया गया था। एक लैंग्वेज हमारा और हुआ था इस यूज, जिसका नाम है स्टाइल शीट। क्या नाम है? स्टाइल शीट जैसे लैंग्वेजेस इसमें यूज किए गए थे। तो दोस्तों ये है हमारा Mozilla Firefox, जिसकी डिटेल्स हम लोग पढ़ रहे हैं। एक बार मैं फिर से बता देता हूं आपको, ये स्मॉलर, फास्टर एंड सिक्योर होता है। सीधी सी बात समझिए आप। वेबसाइट जो होता है वो हमारा www.mozilla.org होता है। डेवलपर की बात करूं तो मोजिला कॉर्पोरेशन होता है। रिलीज डेट की बात करूं 2002 और प्रोग्रामिंग की बात करूं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करूं तो JavaScript, C and C plus plus, X U L, X B L, case cascading और स्टाइल शीट जैसे लैंग्वेजेस यूज किए गए थे। ठीक है, आप लोगों को अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई सुझाव देना चाहते हो तो एक बार कमेंट जरूर करेंगे। हम आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो आप लोग एक बार लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद।